Hello Student of Class 4th Student, आज हम SST में आपके Chapter चो की Chapter 7 है, इसका book work करेंगे and Chapter 8 का and Chapter 10 का, यह आपके midterm में भी आएंगे, चीके बच्चो आज मैं इसका book work आपको revise करा रही हूं, सभी बच्चे अपनी book को open करेंगे and ध्यान से से read करेंगे, चीके इसमें first है चो सही answer उस पर टिक करना है in India मांसुन लास्ट फॉर्म जो भारत में मांसुन स्टार्ट होता है वो कब से कब तक होता है बच्चों जून से October तक कब से कब तक होता है जून से October तक फिर नेक्स्ट है the main three seasons of India are जो three seasons है इंडिया में भारत में जो तीन season है main वो कौन-कौन से है summer, winter and monsoon है फिर नेक्स्ट है the rainy season जो बारिश का season है वो कभी start होता है बच्चो जून से जून में start होता है the hot and dry winds जो गर्म और सुखी हमाय चलती है that blow through north India उत्री भारत में in summer गर्मियों में are now उन्हें क्या कहा जाता है बच्चो लू कहा जाता है जो गर्म और सुखी हमाय चलती है गर्मियों के दिनों में all seasons have different climate यानि के जो सारे season होते हैं वो अलग-अलग climate अलग-अलग जलवायू रखते हैं तो इसमें क्या जाएगा season many people go to hill station बहुत सारे लोग hill station जाते हैं in summer season कब जाते हैं बच्चो summer season यानि के गर्मियों के समय में जाते हैं फिर next है बांसोन winds जो बांसोनी हवाई होती है blowing from the Arabian sea वो Arabian sea से जाती है एंटर इंडिया फ्रॉम केरला कहां से जाती है अरब सागर से जो हवाई उठती हैं बच्चो वो केरला के दुआरा के दुआरा के दुआरा स्टेट के दुआरा भारत में परवेश करती हैं क्योंकि अरब सागर के पास से केरला हैं ओके बच्चो फिर है राजिस्थान receives just 10 cm of rainfall जो राजिस्थान है वहाँ पर only किती वर्षा होती है सिर्फ 10 cm यानिके बहुत कम वहाँ पर वर्षा होती है इसनों फेल्स यानिके जो बर्फ है वो पढ़ती है इन हेली रिजन यानिके जो जाती है पहाड़ी शेत्रे हैं वहाँ पर ड्यूरिंग विंटर सर्दियों के समय ठीके बच्चो यह था आपका चप्टर नंबर सेवन अब हम पढ़ते हैं चप्टर नंबर एट चप्टर नंबर एट का बुक्वर्ग आपन करेंगे नियू एलिवेल इस कोल जो नियू एलिवेल सोील है उसको किस से जाना जाता है बच्चों खादर के नाम से जाना जाता हैं देस investigating है इसहाज कि जूट कि खेती के लिए red soil has high content of जो red soil है यानि कि जो लाल मिट्टी है उसमें सबसे जादे क्या पाया जाता है बच्छो आयरन यानि कि लोहा पाया जाता है soil erosion is acute in जो soil erosion होता है यानि कि म्रदा अपरदन यानि कि म्रदा का बहना अम्रदा का चिन्बिन हो जाना वो कहां जादे होता हीली एंड ड्राइ रिजन जो परवती है और सूखे चेत्रे हैं वहाँ पर फिर बच्छो दा fertility of soil यानि कि जो मिट्टी है उसकी उपजावपन can be maintained by जो बनाए रखा जा सकता है वो किसके दुआरा बच्छो crop rotation यानि कि crop को यानि कि फसल को अदल बदल कर बोना मैंने आपको बताया था crop rotation क्या होता है जैसे हमने एक ही मिट्टे में बार बार वही फसल नाम बोई जैसे हमने इस बार गेहूं की फसल भी होती है तो अगली बार बाजरा के बोई या मक्का के बोई एक ही साल एक साल में सिर्फ एक मिट्टी में एक ही फसल को बोना चाहिए next time अगर next time हम बोडते हैं तो उसमें उसकी जंगे दूसरी खेती करने चाहिए उससे उस सबसे उंची पढ़ते हैं उसको क्या बोला जाता है topmost the breaking of rocks यानि के पथरों कर टूटना by essence of the erosion is cold जो क्या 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 लाता है वह क्या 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 आता है वाद वैधरिंग क्या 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 बच्चोव वैधरिंग क्या लाता है दा डिकेड प्लांट and animals matter that make soil fertile is cold जो की मिट्टी को मिट्टी की उप जपाओं चमता को बढ़ाते हैं उप जाओंपन बनाते हैं उसको क्या क्या किलाता है वो क्या कहलाता है हुमस बेदे क्या फर बसक्राइब की Do प्रिकरिया हो बहुत आसानी से बन जाती है कि प्रिकरिया या नहीं यह नहीं तो क्या जाएगा समें फॉल्स तब टॉप मॉस्स लेयर ऑफ सॉयल कंसिस्ट ऑफ हुमस जो टॉप मॉस्स लेयर है धर्टी की वो उसमें सबसे जाधा हुमस पाई जाती है राइट है तब ही तो हम कोई खेती कर पाते हैं फिर है न्यू अलिवल सॉयल इस गॉल्ड बैंगुर ज ब्लैक सॉयल जो है वो जूट कल्टीवेशन के लिए अधर्श सिधु göz सभी है बलकि स्झाट कल्टीवेशन घ्रीकर व्योह इस टैवल कॉल्स हो इस टैबल को आपको और पीच्ट को सबसे जाए जाता है कि यह प्रॉप जाए यह लिखना एंगे क्रोब ग्रॉप कौन शी फचल हम इस मिट्व उगा सकते हैं यह लिखना फिर्स्ट आप की एलिए ऑलिऑल सोयल में क्या होता है most fertile यानिके सबसे ज़्यादा फर्टाइल होती है यानिके उपजाओती है बहुत जादा है इसमें कौन-कौन से फसल हम उगा सकते है राइस एंड सुगर केंड चावल और गन्ना फिर next है second number पे black soil यानिक काली मिट्टी काली मिट्टी कैसी होती है wet and sticky बहुत गीली और चिपच पेस्टी की मतलब चिपची भी होती है इसमें कौन से फसल हम होगा सकते है जौर और मेज यानिके जौर और मक्का फिर next है red soil यानिके लाल मिट्टी लाल मिट्टी में सबसे जादा special features यानिके quality क्या होती है इसकी iron content इसमें होता है लोहो आयस को लोहो के तत्वों पाये जात होती है sandy यानिके रेतीली होती है बहुत जाद है इसमें कौन से फसल हो जाए जाती है pulses and cotton ऑके बच्चों यह था आपका chapter number 8 अब हम और आपका chapter number 9 cut हो चुका है अब हम पढ़ेंगे chapter 10 ठीक है chapter 10 है जिसका नाम है the minerals resources of इंडिया इनके भारत में जो कनी जिस्तों होते है वो है correct options metallic minerals do not include metallic minerals है वो अपने अंदर include नहीं करता है किसको coil को coil को next है iron and steel factories जो iron and steel factory है वो located कहां इस से था है जमशेदपूर में copper is used for making जो copper है उसको use किस लिए किया जाता है brass brass बनाने में aluminum strength and light weight allows us to use it in manufacturing जो aluminum strength है यानिके aluminum का जो सबस्यादर use होता है और light weight में use होता है इसका सबस्यादर हम किस में इसका use कर सकते है aeroplane बनाने में चीए बच्चो दहा पन्ना belt producer produce जो पन्ना में है पन्ना किस बहुत करता है य offersぎSt Circing पत्थर and diamonds are non-metallic minerals इनको क्या कहा जाता है बच्चो non-metallic minerals कहा जाता है फिर next है stainless steel is made from stainless steel है वो बनाई जाती है किसकी combining iron other metals किस-का combine होता है वो iron का and उसमें other metals भी मिला जाती है तब बनाए जाता है copper is used in manufacturing of electrical equipments यानि के जो copper है तामबा है उसको यूज किस में किया जाता है manufacturing बनाने के लिए क्या electronic equipment जो electronic के तार वगेरा सब होता है ना electronic की चीज़े होती है बच्चो उसमें copper का यूज किया जाता है बॉक्साइट इस दा और जो बॉक्साइट बॉक्साइट है वो किसका आयास के aluminum का किसका आयास के बच्चो aluminum का फिसके true false है coil is used as fuel जो कोईला है वो इंधन के रूप में यूज होता है सही है बच्चो metallic minerals include limestone and diamond जो metallic minerals है उनमें include है कौन-कौन से limestone and diamond अभी बताया है यह कैसी दातों है बच्चो non metallic minerals है copper is combined with nickel जो copper है वो combination है किसका nickel का cop सही है उसके बाद copper is used is packaging जो copper है वो किसमें होता है पैकिंग में होता होता है गलात है यह दा रामगिरी फिल्स जो रामगिरी फिल्स है is diamond producing area एक diamond producing area है यह भी गलत है ओके बच्चो यह आपका chapter complete होता है आप सभी वीडियो को पूरी वीडियो को ध्यान से देखेंगे आपका सब book work revision इसमें कराया गया है thank you have a nice day